Hello and welcome to Nyayashastra Academy. मैं विवेक कुमार आपका स्वागत करता हूं Weekly MCQ's Digest में। इस वीडियो में हम लोग 16 जनवरी से लेकर 21 जनवरी तक के इंपॉर्टेंट Current Affairs को एमसीक्यू फॉर्म में डिस्कस करेंगे। ये इस वीक का पहला पार्ट है। इस वीडियो में हम लोग 101 क्वेश्चन से लेकर 130 क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। अगर आपने इसके पहले के क्वेश्चंस नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल पे जाके PLAYLIST में जाके इस वीडियोस को देख सकते हैं और 100 क्वेश्चंस को कवर कर सकते हैं, जो कि आपके law entrance examination में बहुत मददगार रहेगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो मैं आपको ये बता दूं कि ये जो कोर्स है ये उन बच्चों के लिए मददगार रहेगा जो law entrance की प्रिपरेशन कर रहे हैं, या अगर आप 5 ईयर law entrance examination के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या फिर 3 ईयर law entrance examination के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, दोनों में ये कोर्स आपके लिए बहुत ही मददगार रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है कि कौन सा स्टेट है और कौन सा यूनियन टेरिटरी है जो कि श्रमिक मित्रा स्कीम जो है कंस्ट्रक्शन वर्कर्स के लिए स्टार्ट करने जा रही है, लॉन्च कर रही है। तो इसका आंसर है दिल्ली। तो दिल्ली गवर्नमेंट ने रिसेंटली क्या लॉन्च करा है, श्रमिक मित्रा स्कीम। तो ये स्कीम में क्या होगा, तो स्कीम में 800 श्रमिक मित्रास को अपॉइंट किया जाएगा जो क्या करेंगे, कंस्ट्रक्शन वर्कर्स को अवेयरनेस स्प्रेड करेंगे, किस चीज के रिगार्डिंग, गवर्नमेंट स्कीम्स के रिगार्डिंग। अगला क्वेश्चन है who has become India richest self made female billionaire. तो ये नायका कंपनी की फाउंडर और सीईओ हैं, इनका नाम है फाल्गुनी नायर। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। अगला क्वेश्चन है कि कौन सी कंपनी को has been chosen as the title sponsor for the Indian Premier League 2022 and 2023 season by the BCCI। तो आपको ध्यान रखना है कि ये 2022 और 2023 दोनों सीजन के लिए है, ठीक है। और इसका आंसर है टाटा ग्रुप। अगर आप क्रिकेट लवर हो तो आपको पक्का ये पता ही होगा क्वेश्चन, हाँ ठीक है। तो ये बीसीसीआई ने अभी इन्फॉर्म करा है कि टाटा ग्रुप को टाटा ग्रुप को अपॉइंट कर दिया गया है, किसको रिप्लेस करते हुए, Chinese mobile phone manufacturer Vivo को रिप्लेस करते हुए, ठीक है। ये 2022 और 23 दोनों सीजन के लिए है। इसमें क्या होगा कि ये 300 करोड़ जो है per year as a title sponsor जो है आईपीएल को दो सीजन के लिए ये टाटा ग्रुप देगी। अगला क्वेश्चन है what is the projected GDP growth rate of the global economy in 2022 as per the World Bank, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा यहाँ क्वेश्चन पूछ रहा है ग्लोबल इकोनॉमी इन 2022। साथ ही आपको ध्यान रखना है यहाँ पे वर्ल्ड बैंक से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है law entrance examination के लिए, ठीक है। और यहाँ पे एक और सवाल बन सकता है कि ये जो बात कर रहे हैं हम रिपोर्ट की, जिसका नाम है ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट्स प्रोस्पेक्ट्स, यहाँ पे क्वेश्चन डायरेक्ट आपसे ये भी पूछ सकता है कि ये ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट्स जो है कौन सी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ये पब्लिश करती है, रिलीज करती है, तो इसका आंसर है वर्ल्ड बैंक, ठीक है। साथ में आप यहाँ का इसका आंसर देख ले तो इसका आंसर है 4.1%, ठीक है। ग्लोबल इकोनॉमी जो है वो ट्रैक करी जा रही है वर्ल्ड बैंक के द्वारा, कहा जा रहा है कि ये 4.1% तक जाएगी 2022 में, ठीक है।
ये कौन से रिपोर्ट के तहत? ये है ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट्स रिलीज के तहत, जो कि वर्ल्ड बैंक ग्रुप जो है वो क्या करती है, रिलीज करती है। अगला क्वेश्चन है, which city has become the first city in the country to undertake a water metro project after the launch of its first boat in December 2021? इसका आंसर है कोची। ठीक है, कोची केरला में है। तो वो क्या करने जा रही है, इंडिया का पहला सिटी बनने जा रही है जो वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट चलाने जा रही है। और इसके पहले उन्होंने एक बोट लॉन्च करी थी दिसंबर 2021 में, जिसका नाम था मुजरीज। वो क्या थी, तो तेईस battery, twenty three battery powered electric boat थी, जो कि मैन्युफैक्चर करी गई थी कोची शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा। ये देख सकते हैं आप इसको। ठीक है, तो अब बात करते हैं हम ये मेट्रो, वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट पे। तो वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट जो होने वाला है, इस पे खर्च इतने आने वाले हैं seven hundred four, seven hundred forty seven crore project इसका क्या है, आ, ये इसका एस्टिमेट कॉस्ट है, ठीक है, इस प्रोजेक्ट का। उसके बाद ये ऑपरेट किसके द्वारा किया जाएगा, तो कोची वाटर मेट्रो लिमिटेड के द्वारा। And the boats will be called water metros. ठीक है, केरला का कैपिटल पता ही है आपको, ठीक है, तिरुवनंतपुरम। केरला के गवर्नर ये किसी ना किसी रीजन से ये न्यूज में बने रहते हैं, ठीक है, आरिफ मोहम्मद खान। और केरला के चीफ मिनिस्टर कौन है, पिनरई विजयन। चलिए अगला क्वेश्चन है, which country's passport has top the list of powerful passports for the first quarter of 2022 released by Henley passport index. तो ध्यान रखिए ये फर्स्ट क्वार्टर है, ठीक है, तो एक साल में चार क्वार्टर निकलती है, ठीक। तो जब आपके एग्जाम होंगे, अगर law entrance examination होंगे, तो मोस्ट प्रोबेबली सेकेंड क्वार्टर या थर्ड क्वार्टर भी आ सकता है, ठीक है। तो आपको दोनों से अपडेट रहना पड़ेगा। तो यहाँ क्वेश्चन है कि पहले पोजीशन पे कौन है, टॉप पोजीशन पे कौन है, जापान के साथ। तो इस बार जो है फर्स्ट क्वार्टर में दो लोग, दो कंट्री हैं जो कि टॉप पोजीशन पे हैं, जापान है और सिंगापुर है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कि Japan and Singapore has have retained the joint top position in Henley Global Mobility Report 2022 in quarter 1. Their passport holders are allowed to travel visa free to 192 countries. और साथ में आपको ये ध्यान रखना है कि कौन सा जो कंट्री है वो लीस्ट पावरफुल पासपोर्ट्स है, ठीक है, ये क्वार्टर वन का रिपोर्ट है, ठीक है, तो ये अफगानिस्तान है, इसका स्कोर 26 है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अगला ध्यान रखने वाली बात है इस न्यूज से रिलेटेड भारत का। तो भारत का क्या रैंक है, तो भारत ने रैंक इंप्रूव किया है पिछले क्वार्टर, पिछले साल से की तुलना में। तो इस बार जो है सेवन प्लेस पोजीशन बढ़ा है इंडिया का, इंप्रूव हुआ है। तो अब इंडिया का पोजीशन कहाँ पहुंच गया, एटी थर्ड प्लेस पे 111 कंट्रीज में, ठीक है, जो कि क्वार्टर वन है 2022 का।
और इसके पहले जब 116 कंट्रीज की रिपोर्ट आई थी तो उसमें इंडिया का जो रैंक था 90 स्पॉट था और वो क्वार्टर फोर 2021 का था। तो आपको दोनों ध्यान रखना है, दोनों डाटा दिमाग में रखना है आपको, ठीक है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और एक और चीज ध्यान रखिएगा कि इंडियन पासपोर्ट जो है वीजा फ्री एक्सेस जो है अब कितने डेस्टिनेशन पे हो गई है वर्ल्ड वाइड, तो ये 60 डेस्टिनेशन पे हो गई है, ये क्वार्टर वन 2022 के हिसाब से। और उसके पहले क्वार्टर फोर ऑफ 2021 क्या था, तो 58 डेस्टिनेशन था। अभी रिसेंटली दो कौन इंक्लूड हुए हैं इसमें, टू कौन हुए हैं, तो इनका नाम है ओमान और अर्मेनिया, तो ये भी ध्यान रखना है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब ये बुक्स एंड ऑथर्स रिलेटेड है, बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, law entrance examination का फेवरेट टॉपिक है। यहाँ क्वेश्चन पूछ रहा है कि who has authored the book Nehru the debates that defined India, तो इसका आंसर है ए एंड बी बोथ, ठीक है, आदिल हुसैन और त्रिपुरा दमन सिंह, तो ये दोनों ने किताब लिखी है, को ऑथर करी है। ये किन से, किन से रिलेटेड है, तो भारत के longest serving prime minister Jawaharlal Nehru से ये रिलेटेड किताब है, तो आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है what is the rank of India in the Henley passport index released by quarter one और 2022। इसका आंसर मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि ऑलरेडी मैंने पहले डिस्कस कर दिया है इसको, तो जरूर आप कमेंट बॉक्स में बताएं या फिर अपने नोटबुक में जरूर इसको मेंशन कर लें। अगला क्वेश्चन है 109, which state government has decided to bring a law to regulate online gaming। अभी रिसेंटली क्या हुआ है, मध्य प्रदेश में एक 11 साल का बच्चा फ्री फायर खेलने के चक्कर में उसने सुसाइड कर लिया। उसके बाद वहां के जो होम मिनिस्टर ने ये ट्वीट करा, ये ट्वीट करते हुए कहा डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा जी ने कि वो क्या करने जा रहे हैं, एक लॉ बनाने जा रहे हैं जो रेगुलेट करेगी ऑनलाइन गेमिंग को। तो इसका आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। आप ध्यान रखना, ये आगे भी न्यूज में हो सके तो बना रहेगा जब ये एक्ट आ जाएगा। तो इनका कहना है कि ड्राफ्ट तैयार हो चुका है और ड्राफ्ट तैयार होने के बाद ये जल्दी पास हो जाएगा, ठीक है। आ, अगला क्वेश्चन है 110, which country has awarded a USD seven, uh, 375 million contract to India for the BrahMos missile? इसका आंसर है फिलीपींस। ये पिछले वीक में भी ये न्यूज में था। वो किससे रिलेटेड न्यूज में था, एक कानून जो है इन्होंने अबॉलिश करा, वो क्या था, चाइल्ड मैरिज से रिलेटेड है। तो आप ध्यान रखिएगा ये लीगल Current Affairs भी है। तो फिलीपींस जनवरी के महीने में दो चीज से इंपॉर्टेंट हो गया, एक ब्रह्मोस से रिलेटेड हो गया और एक लॉ जिन्होंने बनाया है कि अब आ, क्या करा है कि चाइल्ड मैरिज के लिए कानून बनाया है फिलीपींस ने, ठीक है। तो फिलीपींस जो है, फिलीपींस ने एक्सेप्ट कर लिया है the proposal of Indian BrahMos aerospace private limited, जो कि इतना वर्थ है, क्या करेगी, सप्लाई करेगी। ध्यान रखिए shore based anti ship missile system ये क्या करेगी, सप्लाई करेगी, किसको करेगी, इंडियन नेवी को। ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक।
अगला क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है 111, as per the I S F R 2021 released by, ठीक है, by the F S I, the total forest and tree cover in India increase by what area in 2021 as compare to 2019। तो इसका आंसर है 2261 स्क्वायर किलोमीटर्स। चलिए इससे रिलेटेड जो, इससे रिलेटेड न्यूज पहले हम क्वेश्चन हमने देख लिया, तो न्यूज को बढ़िया से देख लेते हैं और इस न्यूज में हमारे लिए क्या-क्या Current Affairs इंपॉर्टेंट हो सकते हैं वो देखते हैं। जैसे पहला चीज आपके लिए क्वेश्चन बन सकता है कि इन्वायरमेंट मिनिस्टर कौन है, तो इसका आंसर है भूपेंद्र यादव जी। और ये कौन, क्या रिपोर्ट, रिपोर्ट का फुल फॉर्म क्या है, तो Indian state of forest report, ठीक है, I S F R 2021। कौन सा एडिशन है, तो ये सेवनटीन्थ एडिशन है, ध्यान रखना। और एक और चीज है, ये बा-, बाइनियल है, मतलब दो, हर एक दो साल में एक बार आता है। पहली बार, इसके पहले कब आया था, तो 2019 में आया था। अब कितनी बार, कौ-, कौन से ईयर में आया, ये 2021 में आया। ये किसके द्वारा पब्लिश करी जाती है, रिलीज की जाती है, फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा की जाती है। हर दो साल में एक बार किया जाता है, ठीक है। और ये 1987 से ये हर बार रिलीज हो रहा है, ठीक। तो ये इस साल कितना पहुंच गया हमारा, अ, forest and tree cover rose by 2261 square kilometre, ये ध्यान रखना है आपको। उसके बाद एक और चीज ध्यान रखना है कि 15, ये जो भी डाटा है ये भी है ध्यान रखना है आपको कि 1540 स्क्वायर किलोमीटर जो है फॉरेस्ट कवर है और 721 स्क्वायर किलोमीटर जो है वो ट्री कवर है। और एक और यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है कि कौन से स्टेट ने टॉप किया है इसमें, तो इसका आंसर है आंध्र प्रदेश, जिसका कितना है 647 स्क्वायर किलोमीटर। तो मोटा-मोटी आपको इतना डाटा याद रखना है इस इंपॉर्टेंट न्यूज के तहत, ठीक है। अगला क्वेश्चन है the arm force, the arm forces veterans day is being observed on which date, ठीक है। तो ये कौन से दिन पे मनाया जाता है, तो ये 14 जनवरी को मनाया जाता है। तो in India the arm forces veterans day is observe each year on 14 जनवरी सिंस 2017, 2017 से मनाया जा रहा है। तो ये आ-, आज कब हो गया 2022, यानी कि ये कितने, कौन सा एडिशन चल रहा है, ये सिक्स्थ एडिशन है इस साल का, ठीक है। इसका एम क्या है, तो एम क्या है, तो ये एक्नॉलेज और ऑनर करती है उन लोगों के लिए जो हमारे नेशन में सेल्फलेस डिवोशन और सेक्रीफाइस देते हैं हमारे नेशन के सर्विस में, ठीक है। चलिए, तो इट, इसके पीछे की हिस्ट्री, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है, तो ये मनाया जाता है as a mark of respect and recognition of the services rendered by field marshal K M Cariappa, जो कि हमारे पहले first Indian commander in chief of the Indian arm forces थे, जो, जो कि रिटायर हुए थे 14 जनवरी 1953 को। तो ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है इसके पीछे की, अ, हिस्ट्री, जिससे आप इसको याद रख सकते हैं। एक और चीज है जो 15 जनवरी 1949 को जब ये पहली बार।
अपॉइंट हुए थे, तो इस दिन भी कुछ मनाया जाता है, हम इसको आगे कवर करेंगे, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आ, ये दो डेट जो है ध्यान रखिएगा, एक डेट है आर्म फोर्सेस वेटरन्स डे से और एक जो है फिफ्टींथ जनवरी से रिलेटेड है, वो हम आगे कवर करेंगे। साथ ही एक और चीज आपको ध्यान रखना है कि last year admiral Karambir Singh ji ने एक सॉन्ग रिलीज किया था जिसका नाम है स्वर्णिम विजय वर्ष, ठीक है, जो कि किसके लिए डेडिकेटेड था, वो brave and courageous soldiers of the कौन, 1971 वॉर। चलिए अगला क्वेश्चन है 113, India's first heli hub has recently been inaugurated in which place having all aviation facilities. इसका सिंपल आंसर है गुरुग्राम, जो कि जिसका पहले का नाम क्या था, गुड़गांव। चलिए अगला क्वेश्चन है 114, which British royal family member has been stripped of all his royal patronage and military titles. तो इनसे छीन लिया गया है, क्या नाम है, uh, जिनसे रॉयल पैट्रोनेजेस भी छीन लिया गया है और मिलिट्री टाइटल छीन लिया गया है, कौन से ब्रिटिश रॉयल फैमिली मेंबर हैं ये, तो इनका नाम है प्रिंस एंड्रयू। ये देखिए रॉयल कम्युनिकेशन इस तरीके से होता है। तो ये क्या हुए, अभी एक इन्वॉल्व थे, इन, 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 इनके ऊपर एलिगेशन थी कि ये इन्वॉल्व हैं किसमें, सेक्सुअल अब्यूज स्कैंडल में, इसी से रिलेटेड इनको निकाल दिया गया है, ठीक है। तो ये कौन थे, तो ये थर्ड चाइल्ड है किसके, third child and the second son of Queen Elizabeth two and Prince Philip. चलिए अगला क्वेश्चन है इबोनिया, जो कि अभी न्यूज में है, वो सिमिलर वर्जन है रामायण से, ये अभी फाउंड किया गया है, कौन से कंट्री से ये ताल्लुक रखता है, ठीक है, तो ये करता है मेडागास्कर, ठीक है। तो यहाँ पे मैप पे आप देख सकते हैं ये है हमारा प्यारा भारत और यहाँ से ये मेडागास्कर। तो अभी एक इंडियन पोएट डिप्लोमेट है जिनका नाम है अभय जी, वो उन्होंने ये फाउंड किया है कि ये इबोनिया जो है एक मेडागास्कर का, ठीक है, वो एपिक है, poem, epic poem of Madagascar, ठीक है, वो रामायण से काफी मिलता जुलता है, सेम प्लॉट पे है। यहाँ पे भी जो हीरो है जिसका नाम है इबोनिया, उसकी भी वाइफ को एबडक्ट कर लिया जाता है, सेम जैसे रामायण में होता है, काइंड ऑफ वैसा ही है। तो ये अभय जी ने ये फाउंड किया है, जो कि एक पोएट और डिप्लोमेट है। तो यहाँ पे एक और चीज इन्होंने फाउंड किया है कि 300 सिमिलर वर्ड्स मिले हैं जो कि संस्कृत और मैलागैसी लैंग्वेज के बीच का है। तो ये इस लैंग्वेज में इबोनिया, इबोनिया लिखा गया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है books and authors, again favourite part of the law entrance examination. Who is the author of the book Indomitable, a working woman's notes on work life and leadership? तो इसका आंसर है अरुंधति भट्टाचार्य। अगला क्वेश्चन है who has been appointed as the new chairman of the ISRO to replace K Sivan. ये बहुत ही बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि चेयरमैन से रिलेटेड इसरो में who is the chairman of the ISRO, ये बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है CLAT DU में, बहुत बार रिपीटेडली आ चुका है। तो ये अभी चेंज हुए हैं, जो पहले के सिवान थे अब जो है वो कौन हो गए हैं, ये हो गए हैं एस सोमनाथ जी, ठीक है, डॉक्टर एस सोमनाथ जी, जो कि इसरो के क्या हो गए हैं, चेयरमैन हो गए हैं और स्पेस सेक्रेटरी, ध्यान रखिएगा चेयरमैन एंड स्पेस सेक्रेटरी दोनों हैं, जो कि पहले ये थे, इनका, इनका जो है टेन्योर एक्सटेंड भी किया गया था, जो कि अब इनका टेन्योर जो है कंप्लीट हो गया। साथ ही आपको स्टैटिक पोर्शन आपको इसरो से रिलेटेड याद रखना है, हेडक्वार्टर कहाँ है और स्टैब्लिश कब हुई थी, तो हेडक्वार्टर बेंगलुरु जो कि कर्नाटका स्टेट में है और 15 अगस्त 1969 को ये स्टैब्लिश करी गई थी। अगला क्वेश्चन है आर्मी डे से रिलेटेड जी की कब मनाया जाता है आर्मी डे, तो आर्मी डे कब मनाया जाता है, ये 15 जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है। ये, ये भी के एम करियप्पा जी से रिलेटेड है इसकी हिस्ट्री। के एम करियप्पा जी की जब पहले जब कमांडर इन चीफ बने थे 1949 में, ठीक है, तो इस, आ, उसी दिन से उसी दिन को ये क्या है मार्क करके कॉमरेट करके ये मनाया जाता है। The day is mark to commemorate the day when general, uh, K M Cariappa took over the command of the army from the general sir F R R Bucher, the last British commander in chief in 1949 and became the first commander in chief of the Indian Army of the post independence. ठीक है, तो देखिए ध्यान रखिएगा ये seventy fourth edition of the Indian Army celebrate किया जा रहा है इस साल। चलिए, और साथ ही साथ आपको इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन रहेगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा कि ये twenty eight chief of the army staff अभी, अभी प्रेजेंटली कौन है, इनका नाम है जनरल मनोज मुकुंद नरवणे, ये इनकी फोटो है। चलिए अगला क्वेश्चन है 119, where did the monumental national flag, the world's largest national flag made of khadi fabric, ठीक है, खादी फैब्रिक ध्यान रखिएगा, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा सक-, सकता है कि ये लार्जेस्ट नेशनल फ्लैग कौन से फैब्रिक का था, तो ये खादी फैब्रिक का था, put to a grand public display. तो इसका आंसर है जैसलमेर, राजस्थान का एक डिस्ट्रिक्ट है जैसलमेर, वहां पे एक जगह है, टाउन है लोंगेवाला, वहां पे ये चीज करी गई है आर्मी डे के दिन, ठीक है, 15 जनवरी 2022 को, जो कि एक हिस्टोरिक प्लेस है, historic battle of 1971 between India and Pakistan, ठीक। तो, uh, it will be the fifth public display of khadi flag, जिसमें 70 खादी आर्टिशंस लगे थे और इसे बनाने में 49 डेज लगे, and its making has created about 3500 man hours of additional work for khadi artisans and allied workers. चलिए अगला क्वेश्चन है 120, which of the following edition of the army day is being commemorated. इसको मैं नहीं बताऊंगा, ऑलरेडी मैंने पे-, पहले डिस्कस करा है, तो इसका आंसर आप खुद करिए। अगला क्वेश्चन है 121, which country has announced firing two train drone guided missile. देखिए ट्रेन से ये क्या हो रहा है, ये मिसाइल ठीक है, फायर किया जा रहा है। तो ये बहुत ही एपिक है और आपको इसका नाम याद रखना पड़ेगा कि कौन से कंट्री ने किया ये कारनामा, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, Current Affairs के पार्ट से। तो इसका आंसर है नॉर्थ कोरिया। तो नॉर्थ कोरिया ने अभी एक ड्रिल करा जिसमें इन्होंने क्या करा, रेलवे से क्या करा, मिसाइल फायरिंग, फायरिंग ड्रिल करा, ठीक है, जो जहाँ कहाँ पे टारगेट था इसका, ईस्ट सी पे टारगेट था। तो खैर ये सब याद नहीं रखना है आपको, बस याद रखना है कंट्री का नाम और इन्होंने क्या करा है, रेलवे बेस्ड मिसाइल रेजिमेंट को कंडक्ट कराया, फायरिंग ड्रिल करी है। चलिए अगला क्वेश्चन है, which bank has been named as the best private bank in India in the recent global private banking award 2021। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो इसका आंसर है H D F C bank. तो H D F C bank को क्या, कौन सा अवार्ड दिया जा रहा है, तो बेस्ट प्राइवेट बैंक, ठीक है, at the global, global private banking awards 2021 किसके द्वारा ऑर्गेनाइज करी गई है, तो प्रोफेशनल वेल्थ मैनेजमेंट के द्वारा ऑर्गेनाइज करी गई है, वर्चुअल सेरेमनी थी। अगला क्वेश्चन है, who has been appointed as the president of the Indian Council of Historical Research। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है। तो इसका नाम है, इनका नाम है सॉरी रघुवेंद्र तंवर। तो इनका नाम है रघुवेंद्र तंवर, ये प्रोफेसर हैं कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के, ठीक है। इन्हें बनाया गया है क्या, Indian Council of Historical Research Centre के ये चेयरमैन बने गए हैं, जो कि 3 साल तक रहेंगे, ठीक। अब थोड़ा सा इनके बारे में जान लें कि आई सी एच आर है क्या। तो ये इस-, इनका प्राइमरी एंड प्राइमरी एम और ऑब्जेक्टिव क्या है, ये हिस्टोरिकल रिसर्च पे क्या करेंगे, प्रमोट करना, करने और गा-, डायरेक्शंस देने का काम है इनका बेसिकली, ठीक है। तो ये हिस्टोरिकल रिसर्च को इनकरेज करने के काम करते हैं, ठीक। तो इनका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था, ठीक है, हेडक्वार्टर कहाँ है, ये हिस्टोरिकल, अ, स्टैटिक पोर्शन आपको भी ध्यान रखना है। ये ट्वेंटी सेवेंथ मार्च और ये इनका हेडक्वार्टर कहाँ है, न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है Darwaza gas crater and also known as gateway to hell. ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जनवरी के महीने से इंपॉर्टेंट न्यूज है, क्योंकि ये देख रहे हो कितना खतरनाक आपको दिख रहा होगा, ऐसा लग रहा है नर्क का दरवाजा है। तो इसके पी-, पीछे की स्टोरी है, 1971 से कहा जाता है, एक थ्योरी है कि यहाँ पे कुछ लोग गए थे, अ, अ, तेल की खुदाई के लिए, तेल खोजने के लिए। तो यहाँ पे उन्होंने खुदाई करी, जिससे क्या हुआ, तो उन्होंने, उनको लगा कि यहाँ तेल मिल सकता है, तो तेल की जगह यहाँ पे बहुत सारे गैस मिले जो कि मीथेन गैस थे। तो वहाँ के लोगों को लगा कि अगर हम यहाँ पे, अ, मीथेन गैस तो इन्वायरमेंट के लिए काफ़ी हानिकारक होता है, तो अगर वो मीथेन गैस अगर हवा में रहे तो हमारे लिए काफ़ी नुकसान करेगा। तो उन्होंने सोचा आग लगा देते हैं, तो आग उन्होंने लगा दी और आग लगाने के बाद कहा जाता है कि 1971 से अभी तक ये आग लगी हुई है, ठीक है। तो ये देख सकते हैं कितनी गैस होगी वहां पे। तो खैर अभी ये न्यूज में इसलिए है कि वहां के प्रेसिडेंट चाहते हैं कि ये इसको बंद कर दिया जाए, यहाँ से काफी, अ, हार्मफुल गैसेस निकल रही हैं जो कि बहुत ज्यादा, अ, वहाँ के क्लाइमेट के लिए बहुत, उस कंट्री के क्लाइमेट के लिए बहुत हानिकारक है। तो ठीक है, तो ये कंट्री का नाम क्या है, तो ये कंट्री का नाम है तुर्कमेनिस्तान, ठीक है। तो तुर्कमेनिस्तान के प्रेसिडेंट ने ऐसा ऑर्डर किया है कि आप इसको बंद करने के लिए, कवर करने के लिए कुछ करिए, ठीक।
तो ये आप देख सकते हैं कि ये है अफगानिस्तान के ऊपर तुर्कमेनिस्तान और ये है दरवाजा। मैप में कुछ इस तरीके से दिखता है, यहाँ पे बहुत ज्यादा गैस है और ये है आपका क्या, गेटवे टू हेल, जिसको कहते हैं हम लोग नेचुरल गैस क्रेटर, ठीक है। ये बहुत ज्यादा तुर्कमेनिस्तान का यहाँ पे बहुत टूरिज्म जाती है अभी देखने को, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है 125 कि कौन से स्पोर्ट्स पर्सन जो है अभी डीएसपी अपॉइंट करे गए हैं असम गवर्नमेंट के द्वारा। तो आपको ध्यान रखना है, असम गवर्नमेंट का नाम भी ध्यान रखना है और ये कौन से स्पोर्ट्स पर्सन है। तो अभी इन्हें क्या मिला था ओलंपिक में, अभी इन्होंने मेडल लाया था, बॉक्सर की लाई थी इन्होंने, लाई थी ये, तो इनका नाम है लोवलीना जी। लोवलीना जी को डीएसपी बनाया गया है गवर्नमेंट ऑफ आसाम के द्वारा, ठीक है। देखिए ये अभी इनकी रिसेंट फोटो है जो कि ब्रोंज मेडलिस्ट थी, बॉक्सर थी। चलिए अगला क्वेश्चन है, the first ever world deaf T twenty cricket championship in 2023 will be held in which of the following states. इसका आंसर है केरला। तो All India Sports Council of the Deaf has got approval from the International Committee of Sports for the Deaf to host the first World Deaf T twenty cricket championship in Kerala. कब से कब तक होगा ये? जनवरी दस बीस, दस से बीस तक 2023 में ये होगा, ध्यान रखिएगा 2023 2022 नहीं, 2022 का न्यूज है लेकिन ये होगा 2023 में। अगला क्वेश्चन है 127 कि University of Oxford Business School के डीन किसे अपॉइंट करे गए हैं? तो इनका नाम है प्रोफेसर सुमित्रा दत्ता, ठीक है। अगला क्वेश्चन है 128, how much amount of loan assistance has been granted by the government of India to Sri Lanka to help the island nation overcome to its depleted foreign reserves. तो अभी श्रीलंका की हालत काफी खराब है, वहां के फॉरेन रिजर्व्स खत्म होने वाले हैं, वहां भुखमरी की हालत है, खाने को कुछ नहीं है, बहुत ज्यादा सिचुएशन खराब है। तो अभी भारत सरकार ने, भारत गवर्नमेंट जो है हेल्प करने जा रही है अपने नेबर को। श्रीलंका की हालत इस, इस पोजीशन पे इसलिए पहुंच गई कि इन्होंने काफी लोन ले रखा था, खासकर चाइना से, चाइना ने काफी इनका शोषण करा है। खैर अभी आपके लिए इंपॉर्टेंट ये है कि इंडिया जो है कितना लोन दे रहा है, तो इसका आंसर है बी यूएसडी 900 मिलियन, ठीक है। तो ये कहाँ से दिया जाएगा? ये आरबीआई, आरबीआई जो है ये इतनी मनी प्रोवाइड करेगी श्रीलंका गवर्नमेंट को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 129, तो द 2022 वुमेन्स हॉकी एशिया कप, ठीक है, ध्यान रखिएगा Asia cup, women's hockey Asia cup will be held in which country, कहाँ पे ये होने जा रहा है? तो इसका आंसर है ओमान, ठीक है। तो ओमान में ये हो रहा है, मस्कट में। ये कब तक होगा? 21 जनवरी से लेकर 28 जनवरी 2022 तक। ये डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको बस ध्यान रखना है कौन से कंट्री में ये होगा एशिया कप, ठीक है। आने वाले टाइम में भी ये न्यूज में रहेगा कि कौन जीता, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो eighteenth member, member Indian squad गई है टीम, और इसकी जो कैप्टन है इनका भी नाम आपको ध्यान रखना चाहिए, जो कि गोलकीपर सविता पुनिया जी हैं। अगला क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का कि which day has been declared by the Prime Minister Narendra Modi to be observed as National Startup Day in India. तो इसका आंसर है 16 जनवरी। 15 जनवरी को प्रेस कॉन्फ्रेंस में मोदी जी ने ये कहा और, अ, अ, कहते हुए कहा कि ये कि 16 जनवरी को जो है national startup day declare declare करा इन्होंने कि ये 16 जनवरी से हम लोग नेशनल स्टार्टअप डे मनाएँगे, ठीक है। तो उसके बाद इन्होंने एक चीज भी कही यंग एंटरप्रेन्योर्स, एंटरप्रेन्योर्स से कि don't just keep your dreams local, make them global and remember this mantra, let's innovate for India and innovate for from India. चलिए, तो thank you for watching, this is Vivek Kumar signing off. Thank you for more, for more updates you can visit our website W W W dot Nyayashastra dot com, न्याय, sorry, Nyayashastra academy dot com. अगर आप हमारे कोर्सेज को अवेल करना चाहते हैं DU LLB से रिलेटेड या फिर कोई भी law entrance examination से रिलेटेड, तो आप हमें इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये हमारा Instagram आईडी है और इस पीडीएफ, अगर इस लेक्चर का पीडीएफ आपको चाहिए तो आप हमारे Telegram channel से जुड़ सकते हैं, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा। चलिए, thank you for watching this video.